Hello friends, Swagat है आपका मेरे YouTube channel DIY with Stitching tutorial by Vijaya में। तो friends, आज इन पुराने दियों का मैं एक ऐसा यूज़ लेकर आई हूँ जो कि आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। और friends, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो friends, मैंने यहाँ पर देखिए चार से पाँच डिज़ाइन के दिए लिए हैं। तो friends, वैसे जब भी आप फैब्रिक पर कोई डिज़ाइन बनाते हैं तो उसके लिए ब्लॉक का यूज़ किया जाता है। तो friends, आज हम इन दियों से ही ब्लॉक की तरह यूज़ करेंगे। तो friends, यहाँ पर मैंने फैब्रिक ले लिया है, प्लेन फैब्रिक है। आप जिस भी कपड़े पर जो भी फैब्रिक है उस पर डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो आप वो फैब्रिक ले लें। और friends, उसको इस तरह से रखते हुए और उसके नीचे अखबार ज़रूर रख लें ताकि जो हमारा कलर है वो नीचे मेज़ पर या नीचे रखा हुआ कपड़ा है उसके ऊपर ना लगे। तो friends, यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लॉक की तरह इन दियों का। तो friends, मैंने यहाँ पर दियों को लेना है, जो भी डिज़ाइन आपको पसंद आ रहा है वो डिज़ाइनर दिया आपको लेना है। तो मैंने मुझे यहाँ पर ये वाला जो दिया है वो बहुत ही ज़्यादा इसका डिज़ाइन पसंद है। और यहाँ पर देखिए घर में इस तरह की फॉर्म है जो कपड़ों के अंदर लगी हुई आती है, वो आपको आराम से आ, मिल जाती है। तो friends, यहाँ पर दो तरह से यहाँ पर इसका यूज़ हो सकता है। एक तो आप इस फॉर्म पर कलर लगाकर तब यूज़ करें, इसको आप कट कर लें, जितना बड़ा हमारा डिज़ाइनर दिया है उससे बड़ा यूज़ करें इसको, या फिर ब्रश की सहायता से डायरेक्ट ही दिए के ऊपर कलर कर लें। तो मैं यहाँ पर पहले तो डायरेक्ट ब्रश की सहायता से कलर कर रही हूँ, पहले ये वाला करके दिखाती हूँ, फिर फॉर्म से यूज़ करके तब दिखाऊंगी। तो friends, मैंने यहाँ पर ये रेड कलर लिया है और ये फैब्रिक कलर है क्योंकि फैब्रिक के ऊपर करना है हमें। और अब हम इसे कपड़े के ऊपर लगाएंगे। तो friends, जहाँ भी आपको बॉर्डर वगैरह बनाना है या बीच से जिस तरह से भी डिज़ाइन देना है पूरे सूट पर, दुपट्टे पर, तो आप उस पर इस तरह से लगाएं और इसको इस तरह से प्रेस करें, क्योंकि ये हैवी दिए होते हैं और और ब्लॉक की तरह आसानी से यूज़ हो सकते हैं। तो friends, देखिए जो इनका डिज़ाइन है वो हमारे फैब्रिक पर आ जाएगा। अब इसी तरह से मार्केट से ब्लॉक खरीदे बिना ही घर पर बहुत ही अच्छा डिज़ाइन हम दे सकते हैं कपड़े में। और अब इसके बाद में डिज़ाइन करने के बाद में कपड़े को आप 24 घंटे के लिए सूखने के लिए रख दीजिए और उसके बाद उसको आयरन कीजिए और आपका जो डिज़ाइन है वो हमेशा के लिए आपके फैब्रिक में बना रहेगा। तो friends, ये तो हमने ब्रश से पेंट किया था दिए के ऊपर और अब मैं यहाँ पर आपको वो स्पंज वाला यूज़ करके दिखाऊंगी। तो friends, स्पंज के ऊपर आपको इस तरह से कलर लगा लेना है और इस कलर को यहाँ पर इस तरह से लगाने के बाद में जो भी आपका डिज़ाइनर दिया है उसको इसके ऊपर लगाना है। तो यहाँ पर मैंने इस, इस पर कलर लगा लिया है और अब हम यहाँ पर जो दिया है हमारा उसको लेंगे और इसके ऊपर प्रेस कर लेंगे।
और अब इसको हम यहाँ पर फैब्रिक के ऊपर लगाएंगे। तो friends यहाँ पर देखिए हमारा जो ये वाला डिज़ाइन है ये भी बहुत अच्छी तरह से बन जाएगा। तो friends इस डिज़ाइन को भी आप साड़ी के बॉर्डर तक आप इससे बना सकते हैं या फिर दुपट्टे में भी बॉर्डर बना सकते हैं, सूट में भी बना सकते हैं, या मंदिर का पर्दा होता है या हमारी माता रानी की चौकी पर जो भी कपड़ा लगाया जाता है उसके ऊपर तक आप इस तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। तो friends यहाँ पर मैंने ये तो इस बड़े वाले दिए से डिज़ाइन बनाए थे और इससे आगे मैं यहाँ पर छोटे वाले दिए से डिज़ाइन बनाऊंगी। और friends जो इसके अंदर की जो जगह खाली रह गई है उसको भी आप फिल कर सकते हैं। अलग से आप ब्रश से इसमें कोई भी डिज़ाइन, फ्लावर वगैरह कुछ भी, लीव्स वगैरह कुछ भी बना सकते हैं और इनको फिल कर सकते हैं। तो friends या फिर आप स्टोन वर्क बाद में करना चाहें, कुछ भी पर्ल लगाना चाहें वो आप लगा सकते हैं, तो बहुत सुंदर लगेगा ये। तो friends यहाँ पर देखिए अब मैं छोटे वाला दिया है जो इसको यूज़ करूँगी। और friends इसी तरह से हम देखिए यहाँ जो हमारा सिंपल दिया होता है छोटा वाला उसको भी हम यहाँ पर इस तरह से यूज़ करेंगे। तो friends यहाँ पर भी इस तरह से कलर कर लेंगे और इसका भी एक ही साइज़ के हमारे जो बॉर्डर में यूज़ होते हैं डिज़ाइन वगैरह तो वो हमारे निकल कर आ जाएंगे। और इनकी भी friends अब बिना ब्लॉक ख़रीदे आप दिए से भी इस तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। तो friends यहाँ पर देखिए आप सोच रहे होंगे कि ये तो हमारे किसी काम के नहीं है क्योंकि हम तो पेंटिंग करते ही नहीं हैं, करना जानते नहीं हैं। तो friends आइए एक और यूज़ बताती हूँ मैं आपको, और ये बहुत ही अच्छा यूज़ है। ये जो ये यूज़ है बच्चों की स्क्रैप बुक एक्टिविटी का। तो friends जब बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं तो उनको एक्टिविटी बनाने के लिए मिलती हैं। यहाँ पर मैं आपको कुछ पेजेस दिखा रही हूँ एक्टिविटी के। तो देखिए इस पर किस तरह से डिज़ाइन बने हुए हैं। तो क्यों ना ये डिज़ाइन हम इन दियों की सहायता से ही बनाएं। तो आइए शुरू करते हैं। हम यहाँ पर कोई भी दिया लेंगे और उसके ऊपर अपना मनपसंद कलर करेंगे और इनको भी हम यहाँ पर इस तरह से प्रेस कर देंगे। तो friends यहाँ पर देखिए जब हमारा एक ही बार जो कलर होता है वो हमारा चलता है अच्छे से और उसके बाद में वो लाइट होने लगता है, यानी कि जब कलर ख़त्म हो जाता है दिए के ऊपर से तो अच्छे से दिखा दिखता नहीं है। तो इसलिए आपको बार बार से ये कलर करना पड़ेगा और यहाँ पर बहुत अच्छा लुक आ जाएगा, इसका डिज़ाइन बन जाएगा। तो friends क्यों ना इस तरह से देखिए कभी ज़्यादा कभी कम इस तरह से करते हुए हम यहाँ पर डिज़ाइन बना लें। और friends जब आप इस तरह के पेजेस पर यूज़ कर रहे हो तो उसके लिए पोस्टर कलर यूज़ करें, इसके लिए फैब्रिक कलर का यूज़ नहीं होगा, तो पोस्टर कलर को ही यूज़ करना है यहाँ पर। और इस तरह से दूसरा मैंने दिया लिया है, उसके ऊपर भी मैंने यहाँ पर इस तरह से ये पोस्टर कलर किया है और इसको भी मैं यहाँ पर डिज़ाइन बना लूँगी। तो अलग अलग लुक में जाके हम ये डिज़ाइन बनाएंगे और इस तरह से हम अपनी स्क्रैप बुक को या फिर एक्टिविटी को हम अच्छे से डिज़ाइन कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये कितना अच्छा लुक इससे आ जाएगा। एक जो हमारा प्लेन पेज है, जो सिर्फ लाइनिंग वाला है, उसमें एक अच्छा सा डिज़ाइन बन जाएगा। और friends अब हम यहाँ पर एक गिफ्ट रैप बनाएंगे। तो friends यहाँ पर देखिए, हम शादी में जाते हैं या फिर किसी को हमें मनी गिफ्ट करनी होती है, मुंह दिखाई हो या फिर शादी में कन्यादान हो तो उसके लिए, या फिर कोई भी रिसेप्शन पार्टी हो, आप कहीं जाते हैं तो उसके लिए आपको लिफाफे की ज़रूरत पड़ती है। तो friends घर पे कोई भी प्लेन पेज लीजिए, वाइट हो या कलरफुल हो, उसको इस तरह से कट करते हुए और यहाँ पर इस दिए की सहायता से डिज़ाइन बना लीजिए और यहाँ पर अपना नाम वगैरह मेंशन करने के लिए इस तरह से कर दीजिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको इस तरह से कर लिया है और ग्लू से इसको पेस्ट कर लेना है। तो दोनों साइड से ग्लू से पेस्ट कर दिया है। और friends अब इसके बीच में हम यहाँ पर देखिए ग्लू की सहायता से एक रुपये का सिक्का है जो उसको लगाएंगे। और friends यहाँ पर जब भी आप जा रहे हों आप इसमें पैसे रखिए और इसको ऊपर से कलाई से बांध दीजिए। और ये हमारा देखिए कितनी आसानी से, और जहाँ पर ये चार से पाँच रुपये में आता है, हमने इसे घर पर ही फ्री ऑफ कॉस्ट बना लिया है। तो कैसा लगा मेरा आइडिया?